माँ जी, मैं मार्केट जा रही थी कुछ सामान लेने, कुछ चाहिए हो आपको तो बता दीजिए, लेती आऊँगी।
अरे मुझे कुछ नहीं चाहिए, बाद में चले जाना मार्केट। जब से सुबह से उठती है फिरंगी जैसे पूरे घर में नाचती रहती है, ये करना है वो करना है। अरे सब कुछ तुझे क्यों करना है? मार्केट में बोल दूंगी ना राहुल को, ले आएगा सामान, तुझे ही क्यों जाना है?
माँ जी आपको तो पता ही है ना, ये कितना लेट आते हैं ऑफिस से और फिर सारा दिन काम करके थक जाते हैं, फिर ऐसे में उनको किसी काम के लिए बोलना अच्छा नहीं लगता मुझे।
हाँ तुझे तो किसी को भी काम के लिए बोलना अच्छा नहीं लगता, बस खुद ही सारे काम किया कर, ये नहीं कि थोड़ा अपने ऊपर भी ध्यान दूँ। अरे समय से पहले बुढ़ी हो जाएगी, कह देती हूँ तुझे।
<laughs> माँ जी आप भी ना, अभी मैं जवान हूँ, इतनी जल्दी बुढ़ी नहीं होंगी। बुढ़े हो तो आप हो गए हो, इसीलिए आपको सब बुढ़े दिखते हैं।
बस बस ज़्यादा मस्का मत लगा, तेरी उम्र में थी ना मैं, तब ऐसे मैं भी काम करती थी और उसी का नतीजा है कि घुटने अभी से जवाब दे गए हैं। इसीलिए तुझे बोलती हूँ कि ज़्यादा भागा दौड़ी मत किया कर, आराम आराम से काम किया कर। आ बैठ इधर।
अच्छा माँ जी, ये लीजिए, बैठ गई। अब बोलिए क्या काम है?
अरे तेरी मासी आ रही है, मतलब कि मेरी बहन, मौसी सास तेरी। और सुन, वो जरा गुस्से की तेज है और खाने पीने के मामले में भी बहुत नकचढ़ी है, इसलिए जितने दिन रहेगी जरा संभाल लेना उसे।
<laughs> माँ जी आपको अपनी बहन से डरते हुए देख के ना मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है।
हंसले हंसले तेरे दांत बंद हो जाएंगे जैसे मेरी बहन आएगी तो। बहुत तेज है वो, बच के रहना, कह देती हूँ। फिर बोलना मत कि आपने मुझे बताया नहीं था।
हाँ माँ जी, आप मत चिंता कीजिए, मैं सब संभाल लूँगी। अच्छा ये बताइए, मासी को खाने में क्या क्या पसंद है? मैं मार्केट जा रही हूँ तो जो सामान घर पे नहीं होगा तो लेती आऊँगी, ताकि आपकी बहन को गुस्सा नहीं आए।
पता नहीं क्या पसंद है, उसके पसंद का तो कुछ पता ही नहीं चलता। आज कोई चीज़ बड़े अच्छे से खाएगी और कल वही चीज़ दे दो तो नाक चढ़ा लेती है। भगवान जाने। तू तो एक काम कर बेटा, कुछ मत ला, आएगी तब उससे ही पूछ लेना कि क्या खाना है और उसके बाद ही बनाना।
ठीक है माँ जी, अब मैं जाऊँ मार्केट?
फिर जाऊँ मार्केट? अरे तेरी मासी आ ही रही है, रास्ते में है, अब उसे आ जाने दे, फिर शाम वाम को देखना काम वाम खत्म करके तब चले जाना। हे भगवान, कोई है घर में?
अरे मासी जी प्रणाम।
खुश रहो खुश रहो। क्या जीजी, अरे इतने पैसा कमाता है लड़का, ये नहीं कि कहीं अच्छी जगह घर ले लो। सड़कें देखी है आपने, आते आते मेरे तो पेट कमर सब दर्द करने लग गए। अरे तो ठीक हो जाएंगे, आराम कर लेना यहीं। अभी बस तेरे बारे में ही बता रही थी बहू को। अच्छा तो मेरी चुगली हो रही थी बहू से?
अरे नहीं नहीं मासी जी, मम्मी जी तो बस आपके बारे में बता रही थी कि आपको क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है।
अच्छा अगर माँ जी ने बता ही दिया है बहुरिया, तो ला क्या बना के रखी है मेरी पसंद का?
अभी तो कुछ भी नहीं बनाया मासी जी।
<laughs> देखा तो फिर क्या बताया तेरी सास ने? चल छोड़, पानी ही ला के दे दे एक गिलास, बड़ी प्यास लगी है।
जी मासी जी, अभी लाई।
क्या जीजी, लगता है बहू को जरा सा डर नहीं है तुम्हारा। आते ही नज़र पहचान लिया मैंने। अरे घर में कोई मेहमान आ रहा है, मासी सास आ रही है, जरा सा कुछ नाश्ता तक नहीं बना के रखा तुम्हारी बहू ने। अरे ऐसी बात नहीं है रे छोटी, बहू तो बनाने ही जा रही थी, मैंने उसे मना कर दिया कि तेरी मासी से पूछ के ही बनाना, क्या पता उसका क्या खाने का मन है, इसलिए नहीं बनाई। अरे वाह दीदी, आप तो अपनी बहू के खिलाफ एक शब्द भी नहीं सुन सकती, क्या बात है, बड़ा प्यार है सास बहू में। हाँ छोटी, वो मेरी बहू नहीं मेरी बेटी है, और वो भी मुझे अपनी माँ ही मानती है। हमें सास बहू का नहीं माँ बेटी का रिश्ता है। और बता, सुशीला बहू कैसी है? अरे जीजी, कहाँ मनहूस का नाम लेके मेरा पूरा मूड खराब कर दिया। अरे ये तो क्या बोल रही है तेरी बहू के बारे में? अरे तो क्या करूं दीदी, पता नहीं कौन से पापों की वजह से मुझे ऐसी बहू मिली है। अरे जीना हराम कर दिया है मेरा। अरे उसी से जी छुड़ा के तो यहाँ आई हूँ कि चार से दस दिन चैन से आप लोगों के साथ रहूंगी। ऐसा भी क्या कर दिया तेरी बहू ने? अरे छोड़ो जीजी, अभी उसके बारे में बात करने का जरा सा भी मन नहीं है। मैं जा रही हूँ फ्रेश होने। हाँ हाँ जा, हाथ मुँह धो के आ जा, तब तक बहू कुछ नाश्ता भी बना देगी। मैं भी जब तक किचन में देख लेती हूँ बहू को, थोड़ी हेल्प कर देती हूँ उसकी। क्या तुम और अपनी बहू की हेल्प करोगी? क्यों, तुम्हारी बहू को काम धंधे नहीं आते क्या? ऐसी बात नहीं है रे छोटी, अब वो भी बेचारी अकेले काम पे लगी रहती है। अभी हाथ पैर चलते हैं, थोड़ी मदद करा देती हूँ। क्या हो गया सारा दिन बैठे बैठे, वैसे भी क्या ही करती हूँ। पछताओगी दीदी, सर पे चढ़ा रही हो बहू को। आज तक कभी सुना है कि सास भी बहू की हेल्प करे और सास बहू के साथ काम करे? अरे फिर सास बनने का फायदा ही क्या जब सारा काम सास को ही करना पड़े। तू भी ना कैसे सोचती है ना छोटी, उम्र में मुझसे छोटी है लेकिन तेरी सोच मुझसे काफी पुरानी है। अरे ऐसा कहाँ लिखा है कि बहू के आने के बाद सास को काम नहीं करना चाहिए? अरे आज हमारे हाथ पैर चल रहे हैं, हम बहू के साथ मिलजुल के काम करेंगे तो कल बुढ़ापे में वो भी हमारा बुढ़ापा अच्छे से गुजारेगी, मन से हमारी सेवा करेगी, मजबूरी में नहीं। ठीक है जीजी, जैसी आपकी इच्छा। अरे बहू क्या कर रही है?
कुछ नहीं मासी जी, आप बताइए, कुछ चाहिए था आपको?
अरे बस पानी ही चाहिए था, सोचा मैं जाके ही ले लेती हूँ।
अरे मासी जी, आपने क्यों तकलीफ़ की, मुझे बोल देते, मैं वहीं ला के दे देती आपको पानी।
वैसे जीजी कहाँ है, दिख नहीं रही।
अपने कमरे में आराम कर रही होंगी मासी जी, थोड़ा माँ जी के पैर पैर में दर्द हो रहा था इसीलिए।
अरे मुझसे तो बोली कि मैं बहू की मदद करने जा रही हूँ।
हाँ मासी जी यहीं थी, वो पैर में दर्द होने लगा तो मैंने ही बोला माँ जी आप आराम कर लो, मैं ये सब कर लूँगी।
चलो अच्छा है, दिखावा ही सही, कम से कम सास बहू में प्रेम तो है।
क्या मतलब मासी जी, दिखावा? कौन सा दिखावा, कैसा दिखावा?
यही कि तुम्हारी सास बहुत अच्छी है, तुम्हें यही लगता है।
मैं समझी नहीं मासी जी, आप क्या कहना चाह रही हैं?
अरे कहना तो नहीं चाह रही थी बहू, पर अब तो पूछ रही है तो कह देती हूँ। तुझे क्या लगता है, तेरी सास तेरी मदद क्यों करती है? तेरी हेल्प कराने के लिए? नहीं, अरे मुझसे तो यही कह रही थी कि मेरी बहू को तो कुछ आता ही नहीं खाना पीना बनाना, इसीलिए साथ साथ में लगी रहती हूँ ताकि उससे बोल बोल के कौन सी चीज़ कैसी बनानी है, कौन सा काम कैसे करना है उसको बता सकूँ।
क्या सच में मासी जी? नहीं नहीं, मेरी माँ जी ऐसा नहीं बोल सकती मेरे लिए।
अब मैं झूठ क्यों बोलूँगी बहू, तुझे यकीन नहीं है तो मत कर, अब मैं क्या ही कर सकती हूँ। लेकिन एक बात याद रखना बहू, अपनी माँ से कहना मत, उसका भी बेचारी का दिल टूट जाएगा कि मेरी बहन होकर मेरी बहू को मेरे खिलाफ भड़काती है। उसे तो यही लगेगा ना, सच सबको कड़वा ही लगता है। ठीक है, अच्छा है, नहीं मानो तो वही ठीक है, कम से कम तुम्हारी सास बहू में प्यार तो रहेगा। मैं जाती हूँ बहू, मुझे एक गिलास पानी वहीं दे देना। अब देखना मजा, बड़ा सास बहू में प्यार बढ़ रहा था ना, अब देखो कैसे मजा चखाती हूँ।
नहीं नहीं, मेरी माँ जी ऐसी बिल्कुल नहीं है। ज़रूर ये मासी जी की कोई मनगढ़ंत कहानी है। मेरी माँ जी ऐसा बोल ही नहीं सकती।
अरे वाह जीजी, तुम्हारी बहू के तो मजे ही मजे हैं। तुम्हारे घर में तो कपड़े भी वॉशिंग मशीन से धुलते हैं। मैंने तो कभी नहीं सुना कि आपने भी कभी वॉशिंग मशीन में कपड़े धुले होंगे, हमेशा हाथ से ही धुले हैं। अरे कितना बिजली का बिल आता होगा, आप जरा सी अपनी बहू को नहीं बोलती हो। अरे धो लेती है तो क्या हुआ, आजकल की लड़कियों से कहाँ इतना काम होता है। अरे हमारी बात अलग थी छोटी, हम मजबूत थे, सब काम कर लेते थे। आजकल की लड़कियाँ देखती तो है, न ढंग से खाती न ढंग से उनसे काम होता। <laughs> आप यहाँ बहू के गुणगान करती रहो दीदी, बहू के खिलाफ एक शब्द नहीं सुन रही हो, और वहाँ आपकी बहू, क्या मतलब है तेरा छोटी, मेरी बहू है ही ऐसी, जितनी तारीफ करूँ उतनी कम है। <laughs> सही है जीजी, इसी गलत फहमी में कम से कम खुश तो हो। क्या मतलब है तेरा? क्या ही कह रही थी यही कि माँ जी तो सबके दिखावे के लिए आती है कि मैं अपनी बहू की मदद कर रही हूँ, और आते ही नाटक करने लग जाती है। कभी बोलेगी पैर में दर्द हो रहा है, कभी बोलेगी कमर में दर्द हो रहा है, और बहाने करके अपने कमरे में चली जाती है। मौसी जी, वो माँ जी तो सिर्फ आपको दिखावा दिखाती है कि मैं अपनी बहू को इतना प्यार करती हूँ। दरअसल माँ जी कुछ भी नहीं कराती मेरे साथ, सारा दिन काम करवाती है मुझसे। क्या सच में बहू ऐसा कह रही थी? तो क्या मैं झूठ बोल रही हूँ? अरे मेरे झूठ बोलने से मुझे क्या मिलने वाला है? ऐसा बोल रही थी, अभी मजा चखाती हूँ उसे। क्या एक तो मैं सब सासों की जगह ना होके माँ जैसी बन के उसके साथ हर काम में हाथ बटाती हूँ, और वो मेरे खिलाफ ऐसा बोलती है। भलाई का तो जमाना ही नहीं रहा। तो सही कहती थी छोटी, बहुओं को बहू के जैसा ही रखना चाहिए, कभी बेटी नहीं बनाना चाहिए, नहीं सर पे नाचने लग जाती हैं। कभी एक बहू बेटी नहीं बन सकती, और इसीलिए कभी किसी सास को माँ बनने की कोशिश भी नहीं करनी चाहिए। मैं तो पहले ही कहती थी जीजी, लेकिन आप ही चली थी उल्टी गंगा बहाने, अब आया समझ में। अच्छा जीजी, मैं चलती हूँ, थोड़ी देर आराम करती हूँ।
माँ जी, मैंने सब सुन लिया मासी जी जो जो आपसे कह रही थी, और यही सब मासी जी मुझसे भी बोल के आई थी कि तुम्हारी सास तुम्हारे बारे में ऐसा बोल रही है। माँ जी और कुछ नहीं, मासी जी सिर्फ हम दोनों में झगड़ा करवाना चाहती हैं। हम दोनों का प्यार मासी जी से देखा नहीं जा रहा है।
क्या? अरे मेरी बहन होके मेरा ही घर उजाड़ने के लिए आई यहाँ पर। रुक, मैं इसको आज ही रवाना करती हूँ अपने घर से। ऐसी बहन की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है जो मेरी ही घर गृहस्थी में आग लगाए। खुद का घर तो तबाह ही कर रही है, मेरे घर की भी खुशी उससे देखी नहीं जा रही है। देखा दोस्तों, बहुत सारे लोगों के ऐसे ही रिश्तेदार होते हैं जो हमारे घर आते तो हैं, लेकिन हमारी खुशियाँ बांटनी नहीं, बल्कि हमारी खुशी खुशी गृहस्थी में आग लगाने के लिए। इसीलिए अपनी घर गृहस्थी अपनी बचा के रखिए और अपना एक दूसरे पर भरोसा कभी भी कम मत होने दीजिए, नहीं तो दूसरों को आपके घर में आग लगाते देर नहीं लगेगी। आपको हमारी आज की कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को राम राम। अपना और अपने ghar pariwar का खूब ध्यान रखिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। साथ ही बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कीजिए ताकि आपको हमारी ऐसी ही अच्छी अच्छी मज़ेदार कहानियाँ मिलती रहें।